नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूँ आपके साथ शैलेंद्र पांडे। व्यक्ति का पूरा जीवन सीखने में चला जाता है और अगर आप सीखना चाहें तो हर क्षण, हर मुहूर्त में, हर घंटे में कुछ न कुछ सीख सकते हैं। सीखने का सबसे सही मौका होता है विद्यार्थी जीवन में, जब हम शिक्षा भी सीखते हैं, ज्ञान भी प्राप्त करते हैं और जीवन को बेहतर बनाने की बातें भी जान पाते हैं। लेकिन एक अच्छा विद्यार्थी बने कैसे, एक अच्छा स्टूडेंट कैसे बने जिससे हम ज़रूरी चीज़ों को सीख पाएं और गैर ज़रूरी चीज़ों को हटा पाएं। एक अच्छा विद्यार्थी बनने के पीछे कौन से ग्रह होते हैं और कैसे एक अच्छा स्टूडेंट बने, एक अच्छा विद्यार्थी बने, आज इस विषय पर बात करेंगे। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि आखिर आपका मन पढ़ाई में क्यों नहीं लगता है, अपने आलस्य को, अपने मन की समस्याओं को कैसे दूर करें, कैसे अपने मन को मजबूत करें और कैसे बने अच्छा विद्यार्थी, अच्छा स्टूडेंट। तो विद्यार्थी होने का मतलब क्या है और अच्छा विद्यार्थी कैसे बना जाए, इस पर बात करेंगे। लेकिन उसके पहले आपकी जिज्ञासा जान लेते हैं। आज की जिज्ञासा क्या है? आज की जिज्ञासा यह है कि क्या घर में केले का पौधा नहीं लगाना चाहिए? क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि घर में केले का पौधा लगाना शुभ नहीं होता है, घर में केले का पौधा लगाने से अशुभता आती है। क्या वाकई में ऐसा है? इसका सत्य क्या है और इस जिज्ञासा का समाधान क्या है, ये आपको आगे बताएंगे। सबसे पहले ये जानते हैं कि एक अच्छा स्टूडेंट बनता कैसे है, विद्यार्थी होने के गुण क्या हैं, किस चीज को अगर हम देखें तो हम कहेंगे कि वो अच्छा छात्र है, अच्छा विद्यार्थी है। देखिए, भारतीय शास्त्र बहुत स्पष्ट कहता है, काक चेष्टा वको ध्यानम श्वान निद्रा तथैव च अल्पाहारी गृहे त्यागी विद्यार्थी पंचलक्षणम। यानी कि विद्यार्थी होने के लिए बहुत सारे गुणों की आवश्यकता है। सबसे पहली जो चीज जरूरी है वो है अच्छा प्रयास, अच्छा एफर्ट। काक चेष्टा, कौवे की जो चेष्टा होती है, जिस तरह से कौवा अपनी चीज को पाने के लिए झटकता है, कूदता है, प्रयास करता है, वो एफर्ट होना चाहिए। काक चेष्टा, अच्छा प्रयास। इसके बाद अच्छी एकाग्रता और अच्छा ध्यान, अच्छा कंसंट्रेशन। वको ध्यानम, जैसे बगुले का ध्यान होता है कि नदी में लगता है सो गया, लेकिन वो चैतन्य रहता है और मौका मिलते ही मछली को पकड़ लेता है। अच्छी एकाग्रता।
श्वान निद्रा, कुत्ते की तरह की नींद, जरा सा खटपट हुआ आंख खुल गई। ये नहीं कि सो रहे हैं, नगाड़ा बज रहा है और आंख ही नहीं खुल रही है। आलस्य कम होना चाहिए। अल्पाहारी, कम आहार ग्रहण करने वाला। ये नहीं कि भोजन में ही इतना रस मिल रहा है कि बाकी रस भूल गए, इतना खाना खा लिया कि खा करके बिल्कुल निद्रा में लीन हो गए। तो स्वाद और खान पान पर ध्यान देना भी आवश्यक होगा। और सबसे अहम, गृह त्यागी, घर को छोड़ने वाला। घर को छोड़ने का मतलब ये नहीं कि जो घर को छोड़ के जाएगा वही विद्यार्थी होगा, नहीं। इसका मतलब है कि जो अटैचमेंट है परिवार से, जो परिवार का मोह है, परिवार के साथ जो भावनाएं जुड़ी हुई हैं, उनके चक्कर में ना पड़े, इमोशनल कम हो जाए। अगर ऐसा किया जाए, किसी व्यक्ति के अंदर ये पांचों लक्षण मौजूद हैं, तो वो बहुत अच्छा विद्यार्थी बनेगा, बहुत अच्छा स्टूडेंट बनेगा। कृष्ण के बारे में क्या कहते हैं, चौंसठ दिन में उन्होंने सारी विद्याएं सीख ली थी। क्यों? क्योंकि वो परफेक्ट विद्यार्थी थे। अगर आप चाहते हैं कि आपका बेटा, आपकी बेटी भी एक अच्छा विद्यार्थी बने, एक अच्छा स्टूडेंट बने, तो बहुत सारी बातों का ध्यान रखना होगा। बहुत सारी चीजें हम लोग खुद ही नजरअंदाज कर देते हैं जिनको हमें बेहतर करना होगा। सबसे पहले चेष्टा, प्रयास। अगर विद्यार्थी का प्रयास ठीक ना हो, काक चेष्टा, कौवे की तरह का प्रयास होना चाहिए, लेकिन अगर प्रयास ठीक ना हो तो प्रयास करने की जो क्षमता है, जो इफर्ट की क्षमता है, जो प्रयास करने की ताकत है, वो आती है सूर्य और मंगल से। सूर्य और मंगल में से अगर एक ग्रह कमजोर हो जाए या दोनों ही कमजोर हो जाएं, तो ऐसी दशा में प्रयास की क्षमता कम हो जाती है। आदमी प्रयास करना ही नहीं चाहता है। आदमी सोचता है कि ठीक है, नहीं हो पा रहा है तो कौन एफर्ट करे, गणित का सवाल सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो छोड़ दो, कौन प्रयास करे, छोड़ो। जब एफर्ट कम होगा तो रिजल्ट नहीं आएंगे और यहां से ही गड़बड़ी शुरू हो जाती है। तो अगर आपका बेटा या आपकी बेटी, इनके प्रयास करने में कमी है, ये सही से अटेम्प्ट नहीं करते, सही से एफर्ट नहीं करते, तो सलाह लेकर के अपने बच्चे को एक मूंगा या माणिक्य धारण करवाइए। साथ ही साथ नित्य प्रातः अगर सूर्य को जल चढ़ाएं, सूर्य की पूजा करें, तो उससे भी फायदा जरूर होगा।
दूसरी अहम चीज है ध्यान, एकाग्रता। वको ध्यानम, बगुले की तरह का ध्यान, जैसे वो पानी में बिल्कुल स्थिर खड़ा है, लगता है मर गया, सो गया, लेकिन वो जगा रहता है और अटैक करता है मछली देखने के साथ, बहुत कंसंट्रेशन से घंटों इंतजार करता है। वको ध्यानम, ध्यान ऐसा हो जैसा बगुले का ध्यान हो। एकाग्रता अपने बच्चे की कैसे बढ़ाएं? एकाग्रता के लिए, कंसंट्रेशन के लिए मेनली दो ग्रह जिम्मेदार होते हैं। एक होता है चंद्रमा और एक होता है बुध। चंद्रमा मन को प्रभावित करता है और बुध प्रभावित करता है आपकी बुद्धि को। बुध के को बेहतर करके विद्यार्थी की एकाग्रता को अच्छा किया जा सकता है। यानी आपका जो बच्चा है वो पढ़ने का प्रयास तो कर रहा है, कोशिश करता है, बैठता है कुर्सी पर, लेकिन उसका मन नहीं लगता, उसका कंसंट्रेशन अच्छा नहीं होता। ऐसी दशा में क्या करें? सलाह लेकर के बालक को एक पन्ना धारण करवाएं। एक पन्ना 7-8 कैरेट का एक पन्ना बनवा करके बच्चे को पहनाएं, तो उससे जो उसका कंसंट्रेशन है, जो उसकी एकाग्रता है, वो काफी बेहतर हो जाएगी। साथ ही साथ भोजन में हरी सब्जियों का प्रयोग करवाएं। अगर ऐसा आपका बेटा या बेटी करते हैं तो उनका जो कंसंट्रेशन है वो काफी बेहतर हो जाएगा। तीसरा गुण है श्वान निद्रा। श्वान माने होता है कुत्ता। कुत्ते की नींद कैसी होती है? सो रहा है, आप बगल से जाएंगे, खट से आवाज होगी, तुरंत उठ जाएगा। सोता तो है लेकिन अलर्ट होके सोता है, कुंभकर्ण की तरह नहीं सोता। तो जो विद्यार्थी है वो भी आलसी कम होगा। ऐसा नहीं है कि बालक बहुत आलसी होगा। अगर बहुत आलसी होगा तो कितना भी प्रयास करे, कितना भी कंसंट्रेशन अच्छा हो, अगर आलस्य होगा तो आलस्य की वजह से वो सफलता नहीं पाएगा। अगर आपका बेटा या बेटी आलसी हो, क्या मतलब होता है इसका? बालक के शरीर में या बालिका के शरीर में अगर अग्नि तत्व कमजोर हो जाए, फायर एलिमेंट की मात्रा कमजोर हो और शनि की स्थिति गड़बड़ हो, तो बालक का जो आलस्य है वो बढ़ जाता है। शनि माने जो हिप्नोटिक एंजाइम का मालिक होता है, जो निद्रा का अधिपति है, उसे कहते हैं शनि, सैटर्न। और सैटर्न जब बिगड़ा होता है तो आदमी थोड़ा आलसी हो जाता है, कहीं भी बैठेगा उसे नींद आ जाएगी। आलस्य बहुत होता है, प्रयास भी है, कंसंट्रेशन भी है, लेकिन आलस्य की वजह से काम नहीं कर पा रहे हैं।
क्या करें अगर बेटा या बेटी आलसी बहुत हैं तो? बालक या बालिका को सलाह लेकर के एक मूंगा पहनाएं, बहुत ही अच्छा होगा। आलस्य को दूर करने में मूंगा बड़ा कारगर होता है, बड़ा फायदेमंद होता है। और साथ ही साथ सूर्य देव की उपासना की आदत भी अगर डलवाएं तो इससे जो आलस्य की इंटेंसिटी है, इससे जो आलस्य आता है, जो निद्रा हर समय आती रहती है, उसकी जो आदत है वो कम हो जाएगी। अब इसके बाद कहा अल्पाहारी, कम आहार ग्रहण करने वाला। ऐसा नहीं है कि बेटा और बेटी बैठे खाना खाने, सात आठ रोटी भी खा गए, एक थाली चावल भी खा गए, इतना खा लिया कि खाने के बाद काम कुछ और हो ही नहीं रहा है। ये जो भोजन है ना, वो शरीर को ऊर्जा देता है, लेकिन अगर आप ज्यादा भोजन करेंगे तो सारी शरीर की ऊर्जा भोजन को पचाने में नष्ट हो जाएगी। ऐसी दशा में आलस्य भी आएगा, मन भी नहीं लगेगा। और जो लोग बहुत भोजन प्रिय होते हैं, अक्सर ऐसे लोगों के बारे में देखा गया है कि मौके उनके हाथ से सरक जाते हैं, फिसल जाते हैं। अगर बालक बहुत ज्यादा भोजन प्रिय हो तो क्या करना चाहिए? देखिए, भोजन प्रियता दो ग्रहों से आती है, या तो आती है शुक्र से या तो आती है बृहस्पति से। ये भोजन के प्रति आसक्ति पैदा करते हैं, बढ़िया खाना खाएंगे और बढ़िया ही नहीं खाएंगे, खूब खाएंगे। खास तौर से अगर आप बृहस्पति को देखें तो बृहस्पति मोटापा भी देता है, बृहस्पति फैट भी पैदा करता है। अगर आपका बेटा या आपकी बेटी बहुत ज्यादा भोजन प्रिय हैं, भोजन के अलावा जीवन में कुछ समझ में नहीं आता, तो उसे पन्ना धारण करवाएं या सलाह लेकर के शनि का रत्न होता है नीलम, इसको धारण करवाने से भी लाभ होगा, लेकिन सलाह लेकर के धारण करवाना चाहिए। और जो लोग ज्यादा भोजन करने के आदी होते हैं, ऐसे बच्चों के बारे में ध्यान रखिए कि ये बच्चे रात को देर तक न जगें, क्योंकि अगर ये बच्चे रात को देर तक जगेंगे तो शरीर का जो बायोलॉजिकल क्लॉक है वो बिगड़ेगा और खाने की जो आदत है वो बढ़ती चली जाएगी। अब पांचवां लक्षण क्या कहा? श्वान निद्रा तथैव च अल्पाहारी गृहे त्यागी, घर छोड़ने वाला हो। इसका मतलब ये नहीं है कि आप स्टूडेंट बनेंगे तो घर छोड़ देंगे। घर मतलब जहां पर आपकी भावनाएं हैं, जहां पर आपके इमोशंस हैं, आपके मां हैं, आपके पिता हैं, आपके भाई बंधु हैं, आपके लोग हैं, उनके साथ मेंटली क्या होता है, इमोशनली बड़ा जुड़ाव होता है, उन, उनसे दूर नहीं जाना चाहता है बच्चा।
बेटा या बेटी दूर नहीं जाना चाहते, बहुत भावुक होते हैं, बड़े कमजोर मन के होते हैं। माता पिता से दूर जाने के नाम पे आंखों से आंसू आने लगते हैं। ये जो इमोशनल पार्ट है ना, ये भी विद्यार्थी के लिए अच्छा नहीं होता, क्योंकि बच्चा अगर मान लो पढ़ने के लिए दूर गया और रो रहा है, हमेशा दुखी है, हमेशा इमोशन में आ रहा है, हमेशा परेशान है, तो बड़ा मुश्किल होगा भाई। इमोशनल पार्ट अगर वीक होगा तो मुश्किलें बहुत होंगी। कब होता है ऐसा? आमतौर पर चंद्रमा की जब प्रधानता होती है तो ऐसा देखा गया है कि बच्चे बड़े इमोशनल होते हैं। कर्क लग्न के हों या कर्क राशि के हों या चंद्रमा का बड़ा संबंध हो कुंडली में, तो बच्चे बड़े इमोशनल होते हैं। और अगर गुरु कमजोर हो तो भी ऐसी समस्या आती है, क्योंकि बृहस्पति जो है ना वो धर्माधिपति है। बृहस्पति जो है वो मन को बड़ा मजबूत करता है। ऐसा देखा गया है कि अगर कुंडली में बृहस्पति प्रबल हो जाए तो मेंटली मजबूत होना थोड़ा सा आसान होता है। लेकिन चंद्रमा कमजोर है, गुरु भी कमजोर है, तो बच्चा जो है बड़ा इमोशनल होगा, स्कूल नहीं जाएगा, बाहर पढ़ने के लिए जाने के नाम से घबराएगा, इमोशनल प्रॉब्लम परेशान करेगी। तो बच्चे को इमोशन से बचाइए। इमोशनल होना बुरा नहीं है, लेकिन इतना भी इमोशन ना हो कि बच्चा अपने करियर में आगे ही ना बढ़ पाए, इमोशन में ही फंसा रह जाए। क्या करना चाहिए? एक सलाह लेकर के अपने बेटा या बेटी को एक पीला पुखराज धारण करवाएं। बच्चा अगर बहुत इमोशनल है, बहुत भावुक है, तो उसकी भावनाओं वाले पार्ट को कंट्रोल करने के लिए ना सलाह लेकर के एक पीला पुखराज पहनाया जाए तो बड़ा लाभ होता है। साथ ही साथ बालक को गायत्री मंत्र का जप करवाना चाहिए, कम से कम 9 बार या 27 बार सुबह और शाम अगर गायत्री मंत्र पढ़ा जाए तो इससे भावनाओं को कंट्रोल कर पाना, इससे इमोशंस को कंट्रोल कर पाना काफ़ी आसान होता है, काफ़ी अच्छा रहता है। तो एक अच्छा स्टूडेंट बनने के लिए किन-किन चीज़ों का होना ज़रूरी है और कौन-कौन सी बातों का ध्यान रख के, कौन-कौन से उपाय करके अपने बच्चे को, अपने बेटे या बेटी को आप अच्छा स्टूडेंट बना सकते हैं, इस विषय में हमने बात की।